छके एक बिर्दे बने एम शंका था, जेवी के थोडा कासमा अनन्ध जीवनु शमावू। अथवा अनन्ध पुद्गल परमानु शुक्ष मेरे देग बटाकाना स्वौई जेतला भाग मा ए अनन्द जीवो छेँ, अनन्द जीवो टेमों छेँ एक इविर्दे समय सके, तेमा पाची अनन्त कार्मन ब्रग्णाव एक एक जीव उपर छे, एक इविर्दे थतु अशे, विशंकाव थार जेवी के थोड़ा आकासमा अनजीवनु शमावू, अथवा अनन्त पुद्गल परमाणूनु शमावू, नू करवा पनू, रहतु नथी एक एवि जे शंकावनू करवा पनू रहतु नथी, उपर वात जणावी यवई जे संकाँअने करवाण रहतू नती नैती यधार छे हम समझाए छे ते छताँपन जो मानवा औरमो नहीं आवतू होए वे आपनने तो आवा यावा आत्मानों में नती आवती अथवा शंका करवाणने कारण रहतू होए तो नानी कहें छे कि उपर बतावे लो पुर्शार्थ करवाम आवियती अनुभव सिद्ध थसे उपर दिये में पुर्शार्थ बतावे लो तमें आत्मगनान करो पछी जूओ कि तमने आता तो निश्रधा आवे छे के नहीं आत्मावन सुक छे एक वार वेदन माव शे तेरे ने लागे कि आउँ सुक तो में कोई काले जोई नहीं आउँ सुक छे तो बिजी वातो पन सत्य जोई शेके एमें ने भानमाव शे ले तमने शंकावती होए तो आत्मगनान प्राप्त करोद बदी शंका निर्मूर थाई जशे हवे आगलनी पचीसमी गाथा मा केचे राग द्वेशने मंद करी गनानी पुर्षे कहला शास्त्रो वेराग उपसं सहीत वाच्वा विचारवा थी छपद नव तत्व बगेरे सर्व सिद्धान तोनी जिवने खातरी थशे राग द्वेशने घटाड़ो पहला के मंद करो अने पची गनानी पुर्षे कहला शास्त्रो ते वेराग उपसं सहीत वाच्वा तो पची जुओ के तमने छपद नी शद्धा था से नव पद नी नव तत्वनी शद्धा था से वगेरे जे सिद्धान तो गनानी पुर्षे कहले ते नी पन खातरी था यज़े पन क्यारे राग द्वेश्च मंद करीने वेराग उप्षम भाव सहीत उपदेश बोध प्रण में पची सिद्धान बोधने विचारो तो तमने वाच शद्धान मा जरूर आफशे अने तेती सम्यक दर्षन नी प्राप्ती था से किमके ततो नी शद्धा थेगी अने तत्वार शद्धानम सम्यक दर्षनम ततो नी शद्धा इस सम्कित थे सर्व प्रकारे राग द्वेश्चनो नास्तायतो जीव स्वयम मोक्ष पदने पाम से राग द्वेशने मंदकरीने विचारो तो तत्वोनी शद्धा थासे औने तत्वोनी शद्धा थे समकित थे जो आगल पुर्शार्थ वधार्शो तो संपून राग द्वेशनों नास्त थे औने संपून दा राग द्वेशनों नास्त थे तमने स्वयम मोक्षपद नी प्रा राग रोश छोड़या थी खात्री सव सिध्धान्त नी थासे जी सर्व प्रकारे छूटे तो जीवा मोक्षे पोते जासे जी राग रोश रोश लेद्विश राग द्विश छोड़या थी खात्री सव सिध्धान्त नी थासे तमे राग द्विश ने मन्द करीने और जो वेरागुपसम सही द्दानि पुष्णावतनो विचार शो तो पंद सिध्धान्त नी थासे कि भगवान केली बात सत्ती छे अन्य सर्व प्रकारे जो तमारो रागदे छुटी जाए तो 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 तमें के वनना अन्पाम सो वित्राग थसो सर्व प्रकारे छुटे तो रागदे छुटे तो सर्व प्रकारे छुटे तो जीवा मोक्षे पोते जासे जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकडि काडे जि अवे आगलनी गाथामों केछे नव तत्व के साथ तत्वनी छ पदनी के छ द्रव्यनी बातोनो बदोसार जीव द्रव्य के अजीव द्रव्य बे तत्व मा समाई छे आत्मा जीव द्रविछे बाकी बधां जीव द्रविछे नव तत्वो के सात तत्वनी छपद चद्रव्य निवातो जी जीव या जीव बेद्रव्य के तत्वे सार बधोय समातो जी जीव या जीव बेद्रव्य के तत्वे सार बधोय समातो जी शुक्षम तत्व प्रतीती पाम्या अचल या कनि काले जीव नव तत्व को के नव पदार्थ को पुन्य पाप भेगालिये सात तत्वनी साथे तेरे नव पदार्थ के वाईच जीव अजीव आश्रव संबर बंध मुक्ष निर जीव अजीव आश्रव संबर बंध मुक्ष निर जीव पाप उन्य साते लोग नव पदार्थ जीव अजीव अजीव द्रव्य अजीव अजीव द्रव्य धर्मास्ति का अकासनेकार द्रव्य इच्छ पत के इच्छ द्रव्य के नव तत्व के साथ तत्व ने बधी वातो जीव जीव ए बेद्रव्य माँ समाई जाई छे जीव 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 बे तत्व कहो के बेद्रव्य माँ आ बधा तत्वा अन तत्वो नो सार समाई जाई छे जीव या जीव बेद्रव्यक तत्वे सारबधो या समातो जी अवा भगवान ना कहला तत्व सिध्धान तोने नानी पृष्णा बोधना अधारे समझो के जीव जी बे तत्वों वजा तत्वों सार समाई जाये छे पञ आ सिध्धान तत्वो छे जीव जीवा दी एने एगनानी पुर्ष्णा बोधना आधारे समझ जो समधी कल पना है नहीं सिद्धान्त समझ जो सद उपदे से एकांते नहीं आरोजी भगवन तो एजे अनुभवी ने सिद्ध कहला करेला पदार्थनुजे सरूप कहें ते सद्धान्च है एने तमे गनानी पुर्ष्णा बोधने आधारे समझ जो एकांते नहीं आरोजी एकांते वस्तु सुरूप मानवा थी संसार समुद्रनो किनारो आवेयम न थी केम के वस्तु मानन दुगुण धर्म रहाचे ते एकांते कही शकाय नी इस स्यादवाद थी ज कही शकाय माटे भगवान ना कहला चद्रव्य साथ तत्व के छपद के चद्रव्य आधी शुक्ष्म तत्व ने शुक्ष्म विचारे स्याद वाद वड़े समझ वाद थी सद आचार एले सम्यक चारित्रनो उदे थशे स्यादवाद थी समझोए प्राण चे जेन दर्शनो अए ने ये भगवान वितराग प्रणुपित तर्थंकरोजी वितराग ध्रमबोजी अमज चे विजे कहीं चे नी स्यादवाद तत्व ये स्यादवाद तत्वे जेन दर्शनो प्राण चे ये स्यादवात तत्व दी तम्हें बदी वस्तु सरूपने समझवानी पुशिस कर सो तो केछे तम्हारों पन सम्मेक चारी तुनों उदे थशे सिद्धान्त समझ जो सद उपदे से एक आंते नहीं आरोजी शुक्ष्म विचारे शुक्ष्म तत्व सव समझे सद आचारों जी शुक्ष्म विचार थी और शुक्ष्म तत्वों ने जो समझ सो तो तमारा पन सद आचार नो उदे थशे तमारा मापन सम्मेक चारी तर प्रगड़ थशे तमारे पणिविर्थे वर्तवानों भावधा से तत्वों समझा से तो पाप ने समझी ने कोई पाप आचरे नहीं पर दुख अगनाननू छे अनादी आकालती आज इवने सुन दुख रूप सुन सुन शुक रूप एनुज भान न थे सुमाराद आत्माने बन्यन रूप छे एनुज ख्याल नहुआ थी पाप मा प्रवर्ते पड़े जयर समझाई जाये कि आप पाप छे ने आप उन्ये छे तो जानी ने कोई जी पाप बांदे निया पड़े ने खबर दुख न थे अवे आगल नी 28 मी गाथा मों के छे भगवान नी आगना अंसार उपदेश करतां श्री गुरु करोध करे तो पन तेक शमाना भंडार छे जयमके शिश्यनों दोश बार कढ़ावा तडूकी ने बोले पन तेमनों अंतर आशे शुद्ध होआ थी तेक शमाना भंडार छे नानी पुर्षोत प्रमात्मा छे एकोई दिवस शिष्य नो दोश कढ़ावा तडुकी ने बोले तो एमा पण एमनो आशे सुचे के ना अंदर ती दोश कढ़ावो छे ने निर्मल करवो छे आत्मा ने शिष्य ने माटे बोले छे आगना अनुसरता उपदे से क्रोधक्षमा भंडारोजी आगना अनुसर्वा इतले भगवान नी आगना अनुसार उपदे से क्रोधक्षमा भंडारोजी मगवान नी आगना अंसार उपदेश करता श्री गुरु क्रोद करे तो पन ते क्षमाना बंडार छे केम के शिश्य माँ जे अनन्तो दोश रेला चन अनन्ता ते बार कढ़ाव माँ टेमने दोश काड़े नी शिश्य तो तडुकी ने पन बोलू पड़े पने नो अंतर आशे अनने दुखी करवानो न थी अंतर आशे नो दोश कड़ावानो हुआ थी ये शुद्ध आशे हुआ थी एक नानी पुर्शोतो बारती बले करोद करता देखाये चतांक शमाना अज बंडार छे कृपाल देविया आवात मुक्ष मालामा लखी चे दयान ना पाठमा अनुबंड दयामा कही चे गुरु के शिक्षक शिश्यने कडवा कर्थंदी उपदेश आपे ये देखाव मात योगी लागे चे परन्तु परिणामे करुणानु कारण छे येनु नाम अनुबंद दया शिक्षक को की गुरु हो एश शिश्यने कडवा वचेंदी उपदेश आपे माने नी ये ले शुन करे शिश्यने गड़े उतार विचे वाद ये देखाव मात योगी लागे कि आविर्देकरोद करे पणे नो अंतर आश्य शिश्यने सुधार्वा हो थी येना अंतर आत्मा मों तो करुणा छे दया चे ना प्रते माटे तेनु नाम पन अनुबंद दया छे जयरे कोई विचार पुर्वक भगवान ना वच्चन ती विरुद बोली उत्सुत्र परप्णा करे अने ख्षमा राखे तो पन ते जी महा मोहनिय कर्मने उपारदिन करे छे उपर दी ख्षमा वांद देखायों किन ग्षमानो धारी उने बोले भगवान ती विरुद उत्सुत्र परप्णा करे तो पाप नहिकोई उत्सुत्र भासन जी से धर्मने यकोई जगसुत्र सरीको भगवान ने जे कोई एना उपदेश्ती जो विरुद्ध बोले तो एना जिवो कोई मोटू पाप न थी पजी बलेंदे उपर दी क्षमानो अवतार देखार अने गुरु जे परमगनानी पुरुष्चे पन शिष्णो दोस कड़ावा उपर दी कदाज बोले तडुकी ने पन देखावें लागे के क्रोधी पने क्रोधी न थी एतो क्षमाना अज बंडार चे अने पेलो उपर दी एक दम शान देखार अने अंदरमा भगवान ती विरुद बोले तो ते महा पापी छे अने अनन संसार वधारे छे अगनाय नुसरताय उपदेसे क्रोध क्षमा भंडारोजी क्षमाय गणी उत्र सुत्र विचारे महा मोह घरबारोजी जारे एक शमाय गणी उपर ती तो खषमा देखाए एवी खषमाय नेपन गणी उत्सुत्र विचारे उत्सुत्र परुपना करनार एवा जेना विचार छे तेनी खषमा पण महा मोह घरबारोजी महा मोहनी कर्मनुज घर छे ये वो जीव ते बले ने एक शमावान देखाए पण ते जीव महा मोहनी कर्मने जो पार जिन करे छे ते महा पापी बनी ने अनन संसारी थाई छे भगवान महाविडनाच जीवनी बाद छे के जे भगवान दुषब देवना समय मा भरत महाराजाने पूत्रता मरीची नामे ते भम्हा इरादा पूरवक धर्मती विरुद्ध बच्चन बोल्या के धर्म तो यहाई छे न त्याई छे जाने जेक मारी पासे तो कहीं ने ता ता अमेज के भगवान दुषब देपासे जाओ पर ज़रू पड़ी शीश बनावानी तो कह धर्म तो कह धर्म तो यहाई ख्याई जह दर्म तो यहाई छे थे जिल्ली इरादा पूरो को सुत्र पॉरपना करी मगवान ती विरुद्ध बच्चन बोल्याउ एक कोडा कोडी सागरोपम ने लगभग संसार ना दुखो भोगवियां छे एक कोड़ा कोड़ी सागरोपम क्या भगवान बेला रुषब देवने क्या महाविट स्वामी बनया ये मरिचिनो जी अनन्त दुख भोगवियां ये ले के छे भगवान ती विरुद कदी बोलवो नी और ये वा भले उपर ती क्षमावान देखाए पर भगवान ती विरुद बोले तो ये ना वचनों कदी सांबळवा पन ये पसे नों संगपन करवो नी और गुरु होई साचा आत्मनानी होई अने कदाच आपने वडीने पन आपना दोस कारता होए तो तेनी आगना मानवी आगनाय नुसरतायु पदेशे क्रोध क्षमा भंडारोजी क्षमाय गणिउत सुत्र विचारे महा मोह घरबारोजी शुक्ष्मतत्व प्रतीती पाम्या अचडया कडिकाडे जीम आप्रमाने विश्चेत जनावे छे जी आपने आपने आवती काज़ जाई सुत्र वडेवर्दी प्रतीती शुक्ष्मा तत्व आत्मा तत्व छे एनी प्रतीती एडले एनो विश्वास करवो जोई एना विश्वे या गाथा उगंतरी स्मिके छे उपरना वाक्यो शोता एले सांभलनार माटे कहां छे के श्री गुरु आपना भला माटे करोद करे तो ते सामडी आपनी भूल सुधार्वी उपरना वाक्यो जी काले वाता वेली देमयननती दया चे करुणा चे एनुक अनुबंद दया चे अपड़ा भला माटे ते करोद करे चे तो ते सामडी आपनी भूल सुधार्वी अपना गुरु ए मारा निमित्ते अमने कोपाय मान थऊ पड़ीऊं के अमके हूँ दो सुधार्व नथी तो हवे ए सामडी ने महाली मारी भूल सुधारूं इवो भाव पजो जोई पान अमना समझूं के श्री गुरु क्रोध करे माटे आपने पन क्षमार आख्वी कहीं जरूरी नथी यवे आपना गुरु क्रोध करे तो आपने वड़ी क्षमार आख्वी जरूरी नथी गुरु ने क्रोध आविजा तो आपने आविजा है M नहीं M के मानिन लेवूं कि गुरु क्रोध करे माटे आपने शमा राक्वी काई जरूरी न थी M न मानू पन श्री गुरुनी आगना आपना कल्यान माटे छे M मानी गुरु प्रत्य बाहिय द्रश्टी नो त्याग तरो गुरु प्रत्यावी बाहिद्रश्ची राखवी नहीं अर्थात गुरु थही ने क्रोध करे छे एम कल्पना करवी नहीं तो जु आपड़ा गुरु थही ने क्रोध करे एम एमना प्रत्यावी कल्पना करवी नहीं आपड़ा हित्माटे करे छे परम्पुजे प्रभुष्य जी कोई नी भूल था तो एवा वर्ता के शीष्य सुदरिज जाए जे भी भूल बिशेश भूल थे ये तो एवी जाटक नी काड़े के भूलिज जाए फर ये वा दोश्यो करवान लोग येमा अनन्ती दया छे अमनी येमने तो उड़ती आपना निमिते तकलीप पड़े छे आपने जोहू जोये कि आपना निमिते येमने कितनू दुख पड़े कि एवों उँचे आवाजे आमने बोलू पड़े ये महारा गुरुने महारा निमित्य उन था येवु आपड़े था हुजुए पण गुरुना कदी दोस्ट जोवा नई शुक्ष्मा तत्व प्रतीती पाम्या अचल या कडिकाले जी वच्चन कया आशोताय रथे ख्षमान त्या मुकावी जी त्यां क्षमा आपड़े मुकी देवी येना माटे गुरुनी वात नथी करी वच्चन कया आशोताय रथे ख्षमान त्या मुकावी जी अगना हितकारी समझावा द्रश्टी बाहियत जावी जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकली काले जी अगना हितकारी समझावा नानी पुर्षोनी अगना आपड़ा हितने माटे छे ये समझावा माटे आवाद करी छे कि गुरु आपड़ा माटे किटलो श्रम ले छे आगना हितकारी समझावा माटे एमनी आगना आपड़ा कल्यान माटे छे समझावा द्रश्टी बाहियत तजावी जी बाहिद द्रश्टी छोड़ी देवी गुरु प्रते बाय द्रश्टी न राख वी, कि आवा मोटा थीने करोध करे, 15 माटे करे छे तु आवो छे माटे करे, नहीं तो ये करोध समटे करे, अने ये भी उपर उपर नोच छे इमने अंतरमों न थी, अंतरमों तो दया छे एम द्रश्टी बाय तजावी जी, अवे केछे, जी हमेशा सास्त्रा भ्यास करे छे तेने ते प्रमाने वर्तन करी, अनुभव करवा माटे, श्री गुरु ये शिक्षा आपता कह्यू होई क्या सास्त्रों तो सर्व जड़ छे, तो ते सांबडी निज हित्माच चित लगाऊं के हूं सास्त्र प्रमाने वर्तन न करूं, ते सास्त्रों मने कहीं केवा वाना न थी श्री गुरु सुंकरे, नेरं तेर सास्त्रा भ्यास कर दो होई, पना जीवन में मिन्डू, कहीं वर्तन में लावे नी, इले गुरु येम कहीं दे, कि आ सास्त्रों तो बदा जड़ छे, जड़, शुन येमा माथा फोड़े चाखो दिवसे अर्थात येम केवा न आशे, के आ सामड़ी ने अवेतु येमा थी, तारा जीवन में कहीं उतार, जीवन में तो कहीं उतार तो इन्थी, आ सास्त्रों तो जड़ छे, कहीं केवा वाना न थी तने सास्त्रा भ्यासे वरते नित्ये, तेने अनुभव लेवा जी सास्त्रा भ्यासे नित्ये वरते, तेने अनुभव लेवा जी शिक्षा आपी जड़ सास्त्रों सव, निजही ते चित देवा जी शिक्षा आपी जड़ सास्त्रों सव, निजही ते चित देवा जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या, अचड़ आकड़ी काले जी सास्त्रा भ्यासे वरते नित्ये, हमेशा सास्त्रा भ्यासे वरते तेने अनुभव लेवा जी जे वांचियों विचारियों तेनों अनुभव लेवा माटे गुरुये कहिऊं, के शिक्षा आपी जड़ सास्त्रों सव, आ सास्त्रों सर जड़ छे ते सामणी ने निजहीत्म चित लगावूं, निजहीत्ते चित देवा जी ते सामड़ी नी जितमच चित लगाऊं कि ओहो जो हूँ सास्त्र प्राणे बरतन न करूँ तो आज सास्त्रों तो मने के वावाना न थी एम लक्ष लेवो पन कोई एम ले ले के लिए आज सास्त्रों गुरुतों के ज़र चे बजायत ले मुखी दो तो आज सास्त्रों तो ज़र चे आज सामड़ी जो शिश्य जे सास्त्र सिखे जे पतानों सास्त्रा भ्यास मुखी दे तो ते आत्मा नुभव माटे नुगनान मेड़ी शके नई आत्मा नुभव करवा आटे गनान चे मेड़ी नसके मुखी दिदू पन उद्यम रहित था जे करे ते पन मुखी दे ले उद्यम रहित थे हो अने पुर्षार्थ हिन व्यक्ती कहीं प्राप्त करी शके ने ते सूनी अभ्यासत जी दे जो सात्रो सिखनारो जी ते वाद सामडी ने सात्रो सब जड़ छे M सामडी ने ते सुनी अभ्यासत जीदे जो सास्त्रों सिखना रोजी आत्म अनुभव तो ना समझे उद्यम रहित थना रोजी शुक्ष्मा तत्व प्रतीती पाम्या अचलया कली कले जी अत्मा अनुभव तो ना समझे उद्यम रहित थना रो मार्टे य hmाने आत्मा अनुभव नहीं था जे कही पण गुरु कहे तेनु सवरो अर्थले वोजी ये जे के गुरु कहे के राच्छे आतो तेर कहा प्रबू राच्छे तो गुरु ने कबर न दी कि आ राच्छे के दिवस चे एक कहवा पाचल के गंबीर आश्य चे ये जानवानो रहस्य चे ये जानवा प्रत्न करवो जूई तमें के बदा सूता हो चो सूता के बैठा तो चिन तो के तमें मो निद्राम सूता चो अनादित सूता चो जू उठता न थी एम कईपन नाणी ना बच्चन नो आश्य गंबीर आचे समझवा नो प्रत्न करवो जूई पनापड़ा करतो है तो बधुज जाने सून जाने तो येम केम कईपन नापाचर कहीं रहस्य हसे संसार मा कोई जीवो गंगामो अस्नान करी पोताने पवित्र माने कोई यग्णमा पसु आदिनी बड़ी चढ़ावी धर्म माने आम इंसा करवाती देव प्रसन थी अमारू हित कर से क्या इंसा येमने अगल बड़ी चढ़ावी सूँ येला देव पर ची आपना प्रसन था से अने आपनू कारी सिद्ध थी जशेम माने चे पन भगवाने कयों के इंसा करवाती कोई काले पन पुण्य प्राप्ती थै शक्से नहीं कोई काले पुण्य नी प्राप्ती नहीं था ये तो तमारो भलू क्यां थी था उट तो पाप बंधा है अन्य भलू था तो ये नहीं था इंसा करवा थे स्नान यग्नने धर्म गणीने इंसा माहित भाडे जी स्नान यग्नने धर्म गणीने इंसा माहित भाडे जी तेना प्रते कयों पुन्य नहीं इंसा थी कोई काडे जी तेना प्रते कयों पुन्य नहीं इंसाथी कोई काले जी सुक्षम जी आत्मा तत्व जी भले अरूपी छे एनुष्प धान करो पन आवी रिते आस्नानमो धर्म छे ने यगनमा धर्म छे ने कोई अथा इंसा करtoo धर्म उप्राप्ति नहीं था धर्म तो आत्मानों सभाव छे ए शुक्ष्मत अत्वजेनी प्रतिती करो आवधामों धर्मानी बैसो तो धर्मती दूर जेशो स्नान यग्दने धर्म गणिने इंसाम हिद भाळे तेना प्रते कईू पुन्य नहीं इंसा थी कोई काळे कोई काळे पन इंसा करवा थी पुन्य मलीशकेज नहीं स्नाना धी थी पवित्र थाई भगवानी पुझा करे तेम् Wor किंचित इंसा थाइ एम गणा हैं जणा अपने के बैयावैस नादी करिये पवित्र थाईये शुद्धी करिये ते थी इंसाधाय ने पाणी ने जो जलकानी इंसाधाय के नहीं हैं कोई कहे तो पाण तेनो जवाब पाण ते उत्तम भाव थवानू कारण होआ थी अन्ते आत्माने बहु हित्र कारी सिद्ध थाई छे इस शुद्ध करी, शुद्ध मन, भाई शुद्धी, भाव सुद्धी करी अने तेया भगवानी पुजा करे तो ये आत्माने वो लाबकारी छे बले हम थोड़ी इंसा थी पन लाब घुणों छे माटे ग्रस्तने पुजा करवानी आगना भगवन ते आपी छे भाव थी भगवानी पुजा करवा थी कुमार पाल राजा थेयो देव पाल भगवानी पुजा करयाविना भोजन न लेवा थी उत्तमगती ने पाम्यो मैं आशुदी भगवानी पुजा न करे ते आशुदी भोजन न करे अवो देव पाल तो ते वड़े उत्तम गतीने पाम्यो ग्रस्तने माटे पुजा करवानी भगवनते विधी कही छे केम के ए शुब भावनु कारण छे किंचित हिंसा पुजा मापण बहु हितकारी आनते जी किंचित हिंसा पुजा मापण बहु हितकारी आनते जी ग्रहस्तने पुजानी आगना दिधी छे भगवनते जी किंचित हिंसा पुजा माथ पुजा माथा है पन एनो लाब बहु छे त्यन छे माटे पन बहु हितकारी आनते जी ग्रहस्तने पुजानी आगना दिधी छे भगवनते जी माटे भगवनते ग्रहस्तने पुजानी आगना आपी छे जे एविज रिते घरमंदीर नी धर्मंदीर मंदीर बांदी आपड़े एम धर्म मंदीर बनावाम हिंसा अल्प छे जारे तेनों फ़ल गणू मोटूं छे वई मकान बांदो मंदीर बांदो इंसा न थाए हिंसा तो थाए पड़े ना पाचार पची पुन्य केटलू ढगला ये तो अल्प मात्र थाए पड़े ने हजारों गणू लाखों करोरों संख्याद गणू पुन्य मंदाई जाए मटे जा नुकसान अल्प ने लाबत्यंत विश्चे सोवा थी अवा धर्म मंदीर बांदो आमावे चे धर्म मंदीर करवा माहिंसा अल्प ने फढ़ मोटू जी धर्म मंदीर करवा माहिंसा अल्प ने फढ़ मोटू जी एम शास्त्रम करवे चे तेने विवेक पुर्वक समझी खोटी मान्यता नो त्याग कर जो वित्राग मुद्राना दर्शन करवा थी वित्राग तानी प्राप्टी थाई चे संप्रती राजा विमर्शा वस्तुपाल तेजपाले अनेक धर्म मंदीरों बंधावी लक्ष्मीनों सदुपियों करीपुन्यों पारजन करें थी धर्म मंदीर करवा मा हिंसा अल्पयने फड़ मोटूं जी कयूं शास्त्रमा ते विवेके समझी तजजो खोटूं जी ए वातने समझ्यों के के तमयावी इंसा करता हैं थी मंदीरों बंधी ने तो के ए सास्तर दी वातने विवेक पुरुक समझ्यों के एना द्वारा ए दर्शन करीने वित्राग मद्राओनी अने केवा उत्तम भावो जीव करीने ठेट मुक्त सुधी पहुंची जा से लाब केटलो मोटो पछी एक जीव मुक्त थेऊ तो रोजना संख्याद जीवों नी इंसा बच से तेनुआ निमित छे प्रबढ़ावा जिन बिम्ब जिनागम भविन को आधारा माटे विवेक पोकर ये बाद ने विचार जो आम विजानु सामडी ने गम्मेतेम बोली नहीं देता आजितो उस सुत्र परुपना थाई जेशे सास्तर पुरुवक बोल जो एम धर्म मंदिर करवाम हिंसा आलपने फड मोटों जी कहुं सास्तर माँ सास्तर माँ ये बाद कही छे माटे ते विवेके समझी ही ता इतना भानपुरुवक समझी के हम लाग केटलो नुकसान केटलो एस समझी तज जो खोटूं जी हाम खोटी रिते के मंदिर नी सी जरूर छे हमन इंसा था एम केता केती केशो माँ नी तो मोटा पाप बांस संप्रती राजा थे गया एजने लाखों जिन्द भीम करावया प्रती दिन मंदिर नी एक नीव पायो नखाय त्यार पजीज मोडामों पानी घहले पिमर्शा वस्तुपाल तेजपाले आबू ना मंदिर बंधावया जिम करोड रुपिया नो दान करी दिदू इसले खर्चा तो इभी आजे वस्तु करी गए क्या ही नतित्या जोवा जाए याने कि आरस्त नो गोल करी ने डाई ने पाड़ियो है आउ उस सुक्ष में जिनू काम कराविश ये भगवान नी भक्ती करी छे एमने अनेक धर्मों येमने बंधावी पोताना लक्ष्मी नो सदुपियो करे विजा करोड रुपिया विशे कसाय मों अर्वा परवा मों गाले येमने आवाउत्तम काम भगवानी भक्ती मों गाले पैशा वापर्या पची आगल केचे करेला पापोनो पस्चाताप करी पापती पाचा हठवा माटे प्रतिकमण नी योजना भगवनते करीश प्रतिकमण नी योजना सा माटे प्रति येटले पाचा करवनते हठवू पापती पाचा हठवू एना माटे ग्नानियो प्रतिकमण नी योजना पस पापोने तजी धर्मध्यान में निमग न रहूँ जारे आत्माना अनुभव समय तो निर्विकल्प दशा छे आत्माना अनुभव तेर तो कई विकल्प न थी आप पापने पुन्य वा कोई विचारत न थी ते आत्मां नुभवना समय नानी पुर्षोने पुन्य पाप ना विकल्पो ठोल होता नती जो ते विकल्पो करे ध्यानमौ ते अरे तो फरी कर्म ग्रहन नी धारात यह मने शरूँ थाई जाए नानियो सभामर में एमने ते आपुनियों छे ने वे पापनी ग्रियात त्यागूने पुनिनी ग्रहन करुएवा विकलप एमने होता नथी सहज दशा होई छे एमने मातर उद्य आधिन व्रत्ती इतले यां केछे पाप तालवा प्रती क्रमन छे पाप तजी रहो धर में जी आत्मयन नुभव काले तेना विकलप ती वहो कर में जी पाप तालवा प्रती क्रमन छे माते पाप तजी ने धर्मद्यान मों रेजो पन जारे आत्मा नुभव मा तमे हो ये काले तो विकलप मा वैतानी ने तो फरी कर्म बांसो आत्मा नुभव काले तेना विकलप ती वहो कर में जी आत्मानु भवना समय तमें आवा सुब असुब के सारा खोटा पुन्य पापना विकल्पो करशो तो तमें पाचा कर्म ग्रहनी तमारी धाराश चालू थे जैसे तेयां तो निर्विकल्प दशाचे तेयां बढ़वान निर्धिराचे अने उर्थू तेयां वा विकल्पो चे ते बंदनू कारण थाई पड़े अवे चत्रीसमी गाता मा केचे जें पोस्टिक पकवाननू भोजन उत्तम हुवा चाता तावना कारणे शरीर्मा महादोस्पन करे ताव आवेलो हुए पोस्टिक पोस्टिक भोजन खायतो तावने वधारे बदे तेम वित्राग पुर्षो नो बोधेलो आत्मधर्मा बहु उंचो औने भलो हुवा चाता विकारी जीवो पोताना विपरीत वर्तन थी तेने कलंक लगाडेचे धर्म तो महान उचोच छे, पणा विकारी जिवो आवी रिते वर्ती ने धर्मने कलंक लगाडे तेम भोजन तो पोस्ती के सारूंचे बढ़ वालूं, पणे इने ताव आवेलो छे, माटे एनेली ने, इने माटे तो महादो शुत्मन करे छे तेम धर्म तो आत्म धर्म भगवाने उपदे शेतो परम सत्य घणो जूचो छे, पन तेने पाड़ी शकेनी एवा विकारी जिवो पोताना विप्रित वर्तन थी ए वित्राग पुर्षोंने कलंक लगाडे छे तेती धर्म खोटों नती खोटा एना आचर नारा छे जे मताव मा पोस्टिक पाको महादो सयुप जावे जी उचो धर्म भलो बहुतो पण विकारी लोक लजवे जी उचो धर्म भलो बहुतो पण विकारी लोक लजवे जी धर्म तो गणो जूचो पणा विकारी लोको एने लजवे छे बाकी भगवान वित्रागनों मारतो जगत्मा सर्वती श्रेश्च छे एना जिव शुक्ष्म तत्व कोई धर्मा न थे उचो धर्म भलो बहुतो पन विकारी लोकल जावे जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकली काले जी शुक्ष्म आत्मत तत्व नी प्रतीती ने पाम्या अचल पणिया एवा श्रीमद राजचंद परंकृपालू दे जय आपना गुरु छे ते अवा भयंकर कलीउग मा पण उत्तम आत्मस्तिती ने पाम्या चे घणीउची दशाने पाम्या चे आपने माने विश्ते जिनावे छे जे आपने अवतिकाले सलगरो देवकी छे अपडे 37 करे लिए वेगा था 37 में हेमा के छे जीवा दी पांचे इंद्रियोंना विशियों मा आसकती रहेली हुआ छतां जे सर्व पर्इग्र ने छोड़ी डिक्षा ग्रहन करे ते आर्ध ध्यान करी के पांचे इंद्रियोंना विशियों ने पोसी पाप रुपी घोड़ा उपर चड़े छे ते पाप रुपी घोडो तेने दुर्गती मा लई जाए छे जिवा इंदरी पांच इंजना विश्यों नी आसकती छूटी न थी अंतर थी अने भारती त्याग लेले सर्व परिग्रे छोड़ी नमोनी बनी जाये पन अंदर नों बदू भरेलों छे तो ये त्याँ जिने पन आर्ध्ध्यानेज करशे के पांच इंजना विश्यों ने नेज़ पोच से फिले के त्याँ जिने पन ते आर्ध्ध्यान करी पांच इंजना विश्यों रुपी गोड़ाओ पर चड़े छे अने ते पाप रुपी घोडो तेने दुर्गती मा लई जाईचे शुक्ष्मा तत्व प्रतीती पाम्या अचलया कडि काले जी रसाधी विशये रही आसक्ती सर्व परीग्रह छोडे जी आर्त ध्यान के विशय पोश रुप चड़े पापन गोडे जी रसाधी विशये रही आसक्ती रस आदी रस रूप रस गंद स्पर्श शब्द पाँचे इन्रिना विश्यो तेना प्रति आसक्ती तो अंदर मी वास्तना गई न थी रसादी विशे रही आसकती अने सरो परिग्र छोड़े जी बारती बदो परिग्र छोड़ी दे तो पन केछे आर्त ध्यान के विशे पोशरूप चड़े पापने घोड़े जी ते तिया जिने पनार ध्यानित कर से केम के अगनान गर्भीत वैरागित है ओना थी तिया सर्वत्या संग परित्याकरी दिक्षाली ने पने आर्त ध्यान करी के विशेवन्या पोशरूप गोड़े चड़ी ने पापजबान से अने गोड़ो तेने दुर्गती मलई जैसे इरले निश्कुला नंदे कहुं छे त्याग ना टके रे वैराग्यवीना करिये कोटी उपाय जी अंतर उंडी इछा घणी तेके मकरी नेत जाय जी त्याग ना टके रे वैराग्यवीना वेराग विना त्याग टके निए लेक रुपाल के त्याग वेराग न चितमा थाय न तेने गनान हवा जी ओ त्याग न टके रे वेराग विना करी एक कोटी उपाय जी करोड़ो उपाय करो पन अंदर थी जो विरक्त भाव नहीं आवयो तो कल्यान नहीं था एज निश्कलानन परी गाथा मागल के छे उपरत जे ने अंतर भजे एमन वी सरे अर्थ जी वन स्योरे वर्णा श्रम थकी अंते करशे अनर्थ जी त्याग नाट के रे वेराग विनाम उपर तो बजूत जी दे अने अंतर थी भजे अंदर नी भावनाओ थी तो इच्छे अने बारती छोड़ी दे दुनिया महत्मा के अने अंदर ती रागी होय उपर ती वेराग भाव बतावे सादूपन बतावे इवासद गुरुए विनेनो लाब लेजो काई महा मोहनिय कर्मती बुड़े भवजड माई उपर तजेने अंतर भजे अम नवी सरे अर्थ जी अम आत्मित नहीं था नवी सरे अर्थ जे प्रियोज़न सिद नहीं था केम के वनसयोरे वर्णाश्रम थकी अनते कर्शे अनर्थ जी वर्ण आश्रम ग्रस्ताश्रम रूप वर्ण आश्रम ती छोड़ी दई अने सन्यसाश्रम आवयो पन त्याँ पने अन्ते करसे अनर्थ जी त्याँ जी ने पन अनर्थ करसे केम के अंतरंग वास्तनाओ गई नथी वनस्योरे वर्णा श्रम्थकी अर्थे करसे अनर्थ जी माटे त्याग न टके रे वेरागी में वेरागी भाव न थी तो एस साचो त्याग टकी शकेज नी माटे आगलनी गाथा मों केछे भगवाने कहेला उपदेशोंने साचा भावती विचारीने ग्रहन करी सर्वे सदाचारनू सेवन करो तथा राग द्विष्णा भावने घटारवा नोज निरंतर लक्ष राकवा युगे छे जो तमारे आत्मीत कल्मू होए आप आटनू नाम शुक्ष्मतत्व प्रतिती छे शुक्ष्मतत्व आत्मतत्व एने जो एथार एनी श्रद्धा करवी होए जानू होए तो के तमें भगवाने कहला जे सदाचारना भावो छे तेने साचा रदे आचरों अने राग विश्ने घटाडवा जो निरंत लक्ष्राग। शुक्ष्मतत्व प्रतिती पाम्या अचलया कडिकाले जी सत्य विचारे ग्रही उपदेशो सदाचार सउसेवो जी सत्य विचारे ग्रही उपदेशो सदाचार सउसेवो जी राग रोष्ने घटाडवानो लक्ष्निरंतर लेवो जी शुक्ष्मतत्व प्रतिती पाम्या अचलया कडिकाले जी राग दोष्ने घटाडवानो लक्ष्निरंतर लक्ष्राग। ले क्रुपाल देवे 700 एसी मा पत्रमा लखे हों क्या देहे करबायू की कारे तो इक छे कि कोई प्रति राग अथवा कोई प्रति किंचित मात्र द्वेश्नर है सर्वत्र समदशा वरते यह ज़ा कल्यान नो मुख्य निश्यच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् इले यहां कहूँ के रागदोशने घटारवन लक्ष निरंतर लेवो जी हवे उगुंचे अलिसमी का था मों कहे छे नानी नी आगनाये ते रागदेश केम घटे ते प्रमाने वर्त हूँ नानी नी आगनाये रागदेश केम घटे ते प्रमाने वर्त अने ग्नानी नी आगना जनी आराद्वी होई ते ग्नानी पोते साचा आत्म धर्मने पामेला छेके नहीं ते पाम्यानी पुण पुण चोक्सी करवी कृपाल देव पत्रांग चार सोने छासट मा कयों जेनी पासे दी धर्म मांगवो ते पाम्यानी पूर्ण चोक्सी करवी ए वाक्यने स्थिर्चित्त दी विचारू माटे सत्देव सत्गुरू अने सत्धर्मनु स्वरुप सुछे तेनी परिक्षा करी सत्गुरूने धर्ण करवा अने पूर्वे ग्रहन करेली मित्या मानेता हो नो त्याक करी स्थ्धाने निर्मल करवी एज आत्माने परमहितकारी अउश्चत छे नानी नी आगनाये अत्वा करी परिक्षाधारोजी स्वरुप सुदेव सुधार्म सुगुरूनो ग्रहित्यात्व आरोजी स्वरुप सुदेव सुधार्म सुगुरूनो ग्रहित्यात्व आरोजी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकडि काडे जी नानी नी आगनाने अराधो अत्वा अगनानी पुरिष्णी प्रिक्षाधारी अने सत्यने धारन करो साचा देवनू स्वरुप सुं साचा धर्मनू स्वरुप सुं साचा गुरूनू स्वरुप सुं ये ओलकी ने अनादीनू जे मिध्यात्व चे अग्रहित मिध्यात्व के नवू आवहमों जे ग्रहन करियों कुदे को गुरू को धर्म विशेनू तेने पणवे निवारो याने अमनिश्भव सफल करो सुरूप सुदेव सु धर्म सु गुरूनू ग्रहित मिध्यात्व वारोजी केमकि शुक्ष्म तत्व प्रतिदी पामया अचर आकडिकाल मां शुक्ष्म आत्म तर्त्व नेक शायक भावे जे पामया एवा परमकृपालू देव चे या अपने गुरूतरीके धर्या माटे हवे ग्रहित मिध्यात्व नाश करोू अगलनी गात्वा मों केछे कुदेव कुगुरू अने कुधर्मनो कुसंतजी सत्संगे जिनेश्वर भग्मत्ना उपदेसेला जीवादी तत्वोनो भ्यास करजो जेती जीव अजीव आदी त तत्वोनी शद्धात से अने ते समनी विचार करवानी तमारमों शक्ती प्रगट से कुसंतजी सत्संगे भण जो जिनकथित जीवादी जी कुसंगत जी सत्संगे भण जो जिनकथित जीवादी जी तत्व प्रतीती ए अभ्यासे थतां विचार प्रसादी जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकणि काले जी कुसंत जी ने सत्संग ने भण जो सत्संग मो जो बहुत शवन कर जो सत्संगे अने जिनेश्वर भगवनता उपदेशला जीवादी तत्व नो भ्यास कर जीवादी तत्व जीव जीव आश्रव समवर बन मोक्ष निर्जरा आ साथ तत्व छे के नव पदार छे पुन्य पाप लिए ये मुण भूत नान छे जे क्रपाल दे मोक्ष माला मत तत्वा बोज सत्तर पाट लख्या ते माँ बदू कुलासाती कईँँच ये केमके ये वहवार समकीच साचा देव साचा गुरू साचा धर्मनों इसा शद्धान करवूं ते सम्यक दर्षन नू कारण छे निश्य समकीच जे थी जीवदी आदो नी तत्वा नी जो शद्धा थसे तो तमने ते समंधी विचार करवानी विश्य सक्ती प्रगड़ छे तत्व प्रती दी ये अभ्यासे थतां विचार प्रसादी जी तमने विचारनी प्रसादी मरसे के तत्व तमें जान्षो तो तमें अना उपर विचार करी शक्षो अने साथ तत्व मन हूँ कयो तत्व छुए आत्म तत्व के जड़ तत्व चेतन तत्व के आत्म तत्व एनो पन तमने ख्यालावशे मटे कुसंगत जी सत्संगे भणजो जिन कथित जीवा दीजी तत्व परतीती ये अभ्यासे थताँ विचार प्रसा दीजी अने आम जड़ चेतन नो लक्ष दवा थी आत्मा चेतन पदार छे सिवाए जरी रादी बदू जड़ छे ए जड़ चेतन नो वारम वार विचार करवा थी तेमा स्वसुं अने पर्शुं तेनो स्पस्ट भेद भास वालाच से अपड़े जड़े जीवना लक्षन जोई शूके जीवना लक्षन टो गनान दर्षन चे जानू जोऊ अने जड़नू लक्षन शूँ कोई दिवज्य जानी जोई शके नी ते जड़ पुद्गला दी एम जड़े बरोबर भेद भास से ते रे आ हूँ कौन हूँ जानू छूँ जोँ छूँ ये तो जाने चेंजुए छे ये कौन ये तो चेतन नू लक्षन छे जड़े भी आँख के जड़े वो मगज ये जानी शक्तों न थी काँग जोई शक्ती न थी ये वो भेद तमने के प्रतिक्ष भास से समझन मा आवया पची अने पोता नो आत्मा उलखवा माटे आवा स्वरूप विचार थी ते जागरत थशे ओ हुन तो गनान दर्षन मै आत्मा देधी हूने ये मूरभुत गनान चे ने सम्झन मावसे क्यारे वारम वार सुपर भेद विगनान नी घभवना करशे थू और भेद गनान थी बदा मुक्ष ने पामया चे कुन कुधा चे रे समेसार मा कें चे भेद गनान तह सिद्धा बदा जे सिद्ध तशाने पामया ते भेद नान थी पामया चा अने जे आसंसार मो कर्मोती बद्धाई ने रहला चे ते भेद गनान ना भावे भेद नान नी भावना ना थी भाविये चे जे ती यू भिन्न चूं अभावे एक कर्मोती बंदायला चे पनात्म भावना भावी ने दे थी छुटी गया दे भाव थी इतला माट एक रुपाल देवे आपने भेदनानी भावना बतावी के हुँ दे आदी सरूप न थी औने दे स्री पुत्रा दी कोईपन महारा न थी शुद्ध चैतन ये अविनासी एवो हुँ आत्मा चुँ एम आत्म भावना करतां राख देश नो किशाय था आपने आत्म भावना बतावी चे पुरपाल देवे काई बाकी राखे हुना थी जे जीवोंने प्रियोजन भुत्त अत्वचे शंक्षे बंबदू बतावी दे दे हुआ हवे के छे विचार कर्या करतां स्वपरनो भेद भासवा लागे जी विचार कर्या करतां स्वपरनो फो बतानो आत्मा लखवा स्वरुप विचारे जागे जी पोतानो आत्मा ओलखवा स्वरुप विचारे जागे जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचलया कडी काडे जी शुक्ष्म आत्म तत्व ने प्रणी प्रिशवधान ने पाम्या एवा परंक्रुपालू देव आ कालमक शायक सम्मेक द्रश्टी धयाँचे माटे केचे आगलनी गातामों के आत्मा अनुभव करवानो उत्तम करम छे एम मानी तेने धारन करो आत्मानो अनुभव करवानो अत्तम करम बतावयो के गनानी पुष्ण ना भोद्ना आधारे विशैक शायने घटाड़ी देती भिन्न एवा आत्मानो तमे बारं-बार विचार करो स्वसुने परशूं हुँ कौन छुँ क्यांति टे ओसूंस रुपचे महरूं खरूं एनों विचार करो एना विचार विवेक पुरुक्षान्त भावे जो करें तो सर्वात्मिक नान्ना सिध्धान तत्व अनुभावे आत्मानु भवनी प्राप्तिनो आक्रम उत्तम धारोजी आत्मानु भवनी प्राप्तिनो आक्रम उत्तम धारोजी कदी देवादी कदी तत्व के आत्म स्वरूप विचारोजी आत्मानु भवनी एकले आत्मानु भवनी प्राप्ती नो आक्तरम उत्तम धारो जें कृपाल देवे आपने मुल मार्गम केंचे देया देती भिना आत्मा उपियोगी सदाविनास एम जाने सद्गुरु पदेश्तिरे कईउ गनान तेनु नाम खास आखास मुलभुद नान छे एनी जाने चोदपुर्णु नानी फोक बदा शास्त्रों जाने ला फोक जो आत्माने नी जाने तो बदु भोक शर्व जान्यो निर्ग्रंथ प्रवचन और सर्व जान्यों फढ़ पनी एक आत्म प्राप्ती छे बदु जानींने कोणी जानौँ अचे पता नहीं जातने ओलग विचे कोण छे तो के चे हमिश्ण आँ मुडबुत तत्तो नो विचार करो अने प्रविश्यतों के के प्रुपाले लेक्यूने एम जाने सद्गुरूप देश्तीरे कईउग नान तेनु नाम खास तेरे प्रविश्यतों के खास खास ने खास अखास नान चे बद्धू जानी ने पोताना आत्मा ने उडखो छे माटे आत्मा नुभव करवान उत्तम करम छे मानी अने तेने रहारन करो अने ते माटे कदी देव गुरू धर्म विशे विचार करो के साचा देव कौन साचा गुरू कान साचो धर्म कौन इनो विचार करो साचा देव अरिहन सर्वग्न अढार दूशन्रित देव साचा गुरू निर्ग्रन आत्मगनानी साचो धर्मा के वड़ी प्रुपित दया मुर धर्मा इंसा पर्मो धर्मा M के छे, ए माटे, ए क्रम अरादवा माटे, तमे कदी देवगुरु धरम विश्ये विचार करो के कदी साथ तत्व विश्ये विचार करो के जीव तत्व कोने को enca aggi़ आस्रव संवरबंद moksh, निर्जिरा कोने का За कई मोवख कोने कायो भेद्नानी भावना माटे तो कैचे तमारो आत्मा तमने साक्षात अनुभुमाव से आत्मानु भवनी प्राप्तीनो आक्रम उत्तम धारो जी कदी देवादी गुरु धर्मादी कदी देवादी कदी तत्वो के अत्म सरूप विचारो जी षुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचळ आकडिकाले जी शुक्ष्मा आत्मा तत्वने अचर पणे आ कलिकाल में कौन पाम्या तो के परम कृपाल। ख्षायक सम्यक द्रश्टी थे आछे जे आ कालमा अटली हज सुधी पहुचुए परम दुर्लब्ज। कोईक विर्ला जी पहुची शके ते कृपाल दे ब्रह्मचार जी केचे आवीक शायक स्थिती ने अचर स्थिती ने पाम्या माटे एमनु द्रश्ट शब्धान राखी और अनिया अगनाये बर्तो। आप प्रमाने विश्य सागल जनावे छे जी आपने हावती कर लेश्ट उपरोक्त प्रकारे विचार करतां इलेके पहलानी गातों में वावेलू के देती आत्मा भिन्द छे देती आत्मा भिन्द छे एम विचार करतां दर्शन मोहनिय कर्म नी मंदता छे दर्शन मोनिय कर्म मंद तशे धिलू पड़ से अने सम्यक दर्शन नी प्राप्ती थासे भवे जीवो आवा प्रकार नो भ्यास करवा थी मुक्ती नी निकट ताने पामे छे दे भवे आत्मा ओ आरे ते दे ती भिन आत्मा नो विचार कर शे ते जी वो सम्किन ने पाम से अने मुक्ती नी निकट ताने पाम से ले मुक्ती नी निकट जसे दे ती भिन नी भावना भावा थी शुक्ष्मत अत्व प्रतीती पाम्या अचल याकणि काले जी दर्शन मोह निथसे मंदता सम्यग दर्शन प्रगते जी भव्य जीव आव्या अभ्यासे आवे मुक्ती निकटे जी भव्य जीव आवा अभ्यासे आवे मुक्ती निकटे जी शुक्ष्मत अत्व प्रतीती पाम्या अचल याकणि काले जी दर्शन मोनी थसे मंदता तो सम्यक दर्शन प्रक्टे जी तो सम्यक दर्शनी प्राप्ती थसे अने भव्य जीव आवा अभ्यासे इतले आवो देति भिन्न आत्मा चे आवा आत्मा ना गुणोन विचार करता भव्य जीव आवा अभ्यासे आवे मुक्ती नी निकटे जी काउन सम्मेखद्रश्ञटी हवि अगल लिए चुमा सिमी काथमों कैछे कि उपर जे अनुकरम के शो जवने के Ti-만 आत्मा आदी तत्तों on विचार करवो तो सम्मेखद्रशन थसे इनन सम्मेखद्रशन थवाती क्यवनला न थसे ने मुक्ती पाम् से ये जे क्रम छे, उपर कहला अनुक्रम ती जीव साधना करशे, तो जरूर मोक्ष मार्ग ने पाम से सत्पुर्थना वचनों ने विचार शे, तो जर्षन मों मंद था से, और सम्कीत ने पाम से ये जे मार्ग गयो ते प्रमाणे नुक्रमे वर्त से तो जरूम होक्ष मार्ग अपने बदा गाथाऊ वाँ ची गया तेमों कयों के साथी पहला तो सद्गुरुनी शोद करवी अने एमनी शोद करया पछी नानी गुरु मड़ी आवे तो एमनी आगना मानने करवी एमनी आगना शिरोधारी करवी एमनी आगना प्रमाने वर्तमू पछी जे थी आगना प्रमाने वर्तवा ती साचा देव गुरु धर्मनी श्रद्धा थसे यानि जे के तेमा अपने मानिशों ते प्रमाने वर्तीशों तो आपनू अग्रुईत के गुरुईत मिध्यात नो पन नाश्था से कुदे कुगरु कुधर्म प्रते कहीं पन शद्धा थाया से ये पन मटीजा से जेती साचा देव गुरु धरमनी तो सद्धात हसे और गुरुत मित्यातव नाश्थ थे कुगरु कुदेव कुधरम परतिनी सद्धा नाश्पम शे मयानिकुर्नी अग्नाय वर्तवाती और तेथी कुगरु ने कुदेव कुधरमनी उनुसंग छुटी जैसे शद्धा इमना प्रतिन नहों तेमनों कोई संग करेनी इतले कुदेव कुगुरु कुदर्नी शद्धा छुटी जवाती संग पन चुटी ज़ासे और पची साथ तत्वोन अभ्यास करो कुदेव कुगुरु संग छोड़या पसी सद्धगुरु नियागनाय वर्तु मिठ्यातु नाश्पम से पजी साथ तत्वोनों खुब भ्यास करो जीवादी तत्वोनों विचार करता स्वपर भेद भास वाला ज़े आजीव तत्व, आजीव तत्व के वाए, आसंवर के वाए, निर्दिरा के वाए, मुक्ष के वाए एम जेमजे में तत्वोनों भ्यास से तेम याँ के छे, तेने स्वपर भेद भास वाला ज़े आज स्वप छे, आत्माना गुणो गनान दर्शना दी महारा अने ज़ड ला लक्षन रूपरस गन्ज पर से महारू नहीं एम ज़ड अने चेतन विसे स्वपर नो भेद भास वालाग से तेना परिणामे, तेनु परिणाम शुआव से तेना फ़डम दर्शन वोनी मंदता थाई सम्यक दर्शन नी जीवने प्राप्ती थसे, आत्मग्नान थसे अने ते आत्मग्नान ना बड़े आगलवत्ता केवल गनानने पामी शाश्वत सुखरूप एवा मोक्षने पाम से ए अनुक्रम ने उलंगवा थी, जीव गनानी नाम धरावी ने पन संसार मोज रजले छे हर ते नानी गुरूर ने शोदी, शरन लई, एणि आगना जीव नहीं उपासे तो के छे बलेने अने गनानी लोकों कहे नानी नाम धरावी ने पन ते संसार मोज रजल छे एवाय अनुक्रम थी साधेतो मोक्ष मार्ग जीव पामेजी उपर जी अनुक्रम ते ओ एज नानी गुरुने शोधी ने एवाय अनुक्रम भगवन तो ए नानी ना बोधना आधारे एमनी आगनाय वर्तवाथी सम्यक दर्शनी प्राप्ति थसे एक क्रम ने जे उलंगे ए अनुक्रम उलंगे ते जीव रखडे गनानी नामे जी नानी नामे नाम धरावे क्या तो गनानी पुर्श्चे पणा क्रम नी आरादे ले गनानी गुरुने शोधी अने एक गुरु परंपराईज नान मेली शकार एक क्रम ने नी आरादे तो ए वलेने लोकोईने गनानी के तोपन चार गती मज रधर्शे ये अनुक्रमयू लंगे ते जीवा रखडे गनानी नामे जी अवे अगल के छे सत्त देवगुरु धर्मनी आगनाने मान्य कर्याविना सव स्वमती कल्पनाए तत्तो नो विचार करी पोतानी बुद्धी अनुसार अर्थ करीने अगनानी जीव माननो के धननो विखारी बनी बहु बक्तो भरे छे ते कल्याननो मार्गन थी स्वमती कल्पनाए नानी पृष्णा वचन्दो नार्थ करे अने पोताने गनानी मनावे पन विखारी छे सानो मान अन्य धननो मुटाई मड़े भावाथार अने पेशा पेलोको सादू मुणियों पन पेशा पोताना मठना नामे लेता थाई गया कि तेहां पेशा मुखलावो कि आप पोतानो मानी ने यहां महरू चाले यही बुद्धी जहां थाई तेहां कियां थी गनान थाई प्रतिष्टा करावे एमोई टका राखे औने के पाच्छू जह पोतानो मठ बने लो जह कोई पन धामना वियो तेहां मुखलो पुस्तकोना नामे पैसाले यह बधू आजे अकाल विप्रिचे भगवान महविर कही गया नहीं तो मुणियो तो निश्परिग रही हो एनने परिग्र नो विकल पड़ना हो जो यह परिग्र प्रतिय जो एनों भाव होए तो पसी यह बिजाने परिग्र रहित क्या थी करी अब दो गनान नो भाव चे सम्मिक नान ना थी आत्मना ना थी एकले विव्रति थाईचे एकले यह यह केछे देवादिकने मान्या वीना तत्वादिक वीचारी जी बुद्धी थी बवबकतो फरतो यशधन नो भीखारी जी शुक्ष्म तत्व प्रती थी पाम्या या चल या कड़ी काले जी एम सत्देव गुरु धर्मनी आगनाने माने कर्याविना सोमती कल्पना ये तत्वादिक ने विचारी पोतानी बुद्धी थी जे बवकतो फरे यस धन्नो भिखारी थाईने तो ते साचा कल्यान नो माग न थी ती पोते पन कल्यान पामेनी औने विजानू कल्यान करी शकेनी अवे गाथा 46 म केछे आत्मा तत्व विचार्म जेनू चित्त न थी छता पोतानू सुँ औने पर सुँ तेनू अमने भान छे एम पोताने विवेकी माने छी पन तेनो माने लो देह अने आत्मानो स्वपर भेते यथार्द न थी तो पन दर्शन मोनी बड़वत्तर ताने लिएने पोताने आत्मगनानी माने छे अने मनावे छे एवा जीवो दयाने पात्र छे निंदाने पात्र न थी दयाने पात्र चे केम के जगत जीवे कर्मा धीना येमने उकेम सुझे छे के नो कर्मनो दर्शन मो बढ़वान छे येले ने बुद्धी जेवी सुझे छे आपड़ा माटे जाणू छे निंदा माटे आपड़े नथी जाणू के आउन जगतमा आ उतरता कालमा आवी जश्चा थाईगी छे जीवोनी माटे गुरु धारन करता बहु विचार में ये तो नाज पाड़ी छे आवान परिचे राखोनू कोई अर्था नथी केम के तिया थी के आपने मलवानू नथी अने उर्ती आपने श्द्धा के शाची थाईगी तेमाइ विख्षेप पड़े डगी जाए आटे आवा थी दूरे जर्योग इटले केम मोटाओं मोटो कुसं कोनो कुगुरु अनो मोटा हूँ मोटा कुस्ता, केम के ये जे कहीं पन सम्मेक शद्धान थेयों, तेने पन तोड़ी नाखे, तेमाँ विक्षे पुभो करे, अगनानी पाखंडी कुगुरो पार नाथे, जे एरते भगवानी आगनाती विरुद्धवर ते बदा आच्छावाच चे अगनानी पाखंडी कुगुरो छे, येमना संग ती दूर रहू, इतले हैं यहां कहुँँ, जे तत्व विचार तो करता न थी, आत्मा दी, तत्व विचारे चितन राखे, स्वपर विवे की मानी जी, आत्मा तत्व सूँ पर्शू, अथ्वा एके विर्तेया संसार ना दुखोती छुटी शकार, येनू जने भान न थी, देती भिना आत्मा अनुभवे न थी, अने पाच्छो पोता ने विवे की माने, के पोतानों सोपर्शू हमें बदु जानिया, एम तत्व विचारे चितन राखे, अने स्वपर विवे की माने जी, स्वपर भेद यथार्थ न थी, एवा जीवोन स्वन पर नो भेद, माने लो ते यथार्थ न थी, तो ये माने आत्म गनानी जी, तो ये माने आत्म गनानी माने, स्वपर भेद या थार्त नती, तो ये माने आत्म गनानी जी, तो ये पुता ने आत्म गनानी माने, ये आत्म गनान पाम्याद नती तो भी जाने क्या थी पहमारी शकर, अवे के चे? सुकतर ना विदायने, हा? मुद्ध ने नहीं ने, ये थिसे म 살아cape ने गनानी, जौने इन क्यूं मार्ग अपमारो विदायन, ये आत्म सुक नो अनो भी जाने क्या थी न बतावी शे candy केम के तमेके नेम ए खुद नथी वेत्ता तो भी जाने का नथी बतावी श्केनो मार्ग आत्मक नान मार्ग ने पामेलो मार्ग ने पमाड से ए साचा सुखनो मार्ग पोते जाने अग नथी तो भी जाने का नथी बतावे माटे एमनी पास से जवा थी आपने कोई प्रयोजन न थी कहीं साचा सुद्धु मार मलिश के एम न थी एमनु के एम छे जाने एना भाव प्रमाने पन आपन ने एती लाब था एम न थी दूरे माटे दूरे हो हवे एजी कहीं पन मोटाईनी वातो करे चतुराईनी धर्मादीनी वातो करीने मान मोटाई मेलवा के धन मेलवा माटे करे यहां के छे के मात्र कशायोने वधार नार छे विजु कैनी ए सव चतुराईनी वातो मात्र मानादी कशायोने वधार नार छे आत्म हिती छुकने ते आत्म कारी सिद्ध करावनार न थी पर संसार मा अनंत परी भ्रहमन ने दिस्तार नार छे आपनों अनंत परी भ्रहमन वदी जाए ये जे मार गे आपने दोरी जाए पोते बुडे अने आपने भुडाडे ये हुँ था एसव चतुराईनी वातो माना दिकव धारेजी हितई चकने कार्यकारी नहीं भवे भ्रह्मन वीस्थारेजी हितई चकने कार्यकारी नहीं भवे भ्रह्मन वीस्थारेजी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचड़ आकड़ी काड़े जी ए सव चतुराईनी वाद्तो माना दिक वधारे जन रंजन धर्मने जन रंजन माटे वापडे जन मन रंजन धर्मनो मुल्यन एक बदाम लोकोंने राजी करवा माटे धर्म कथाओ करे तेनु मुल्य एक बदामनू पर नथी ए सव चतुराईनी वाद्तो मात्र माना दिक वधारे जे आत्मा न हितिच्चुक्चे तेने कारिकारी नथी एनु कल्यान करनारी नथी एतो भवे ब्रह्मन विस्तारे जी संसार मा परी ब्रह्मन नेज विस्तार ना छी एवे चल्ली गातामा केचे आपाटनी अपक्षपात पने पोताना दोस देखी साची मुक्षताने जीवधारण करसे तो परमकृपाळु सद्गुरु देवनी भक्ती तेने संसारुपी समुद्र ना अघाद जल्थी जरुर पारुतार से एम किंचित मात्र शंशे नती जो सुक्ष्मत तत्वनी प्रतीती कर भी होए तो छहलो उपाय के ओ अपक्षपात पने पोताना दोस देखी डिथा नहीं निज दोस तो तरिये कोण उपाये तरिशो मैं माराज दोस डयानी मारामा किडला छे इलेके अपक्षपात पने पक्षपात रंख्या बगर इलेके प पोताना गुन जुए न विजाना दोस जुए हम नहीं, अपक्षपात पड़े पोताना दोस देखी साची ममुक्षताने जीव धारन करसे, तो केछे परंकृपाल देश सद्गुर्नी भक्ती तेने संसार, रुपी, समुद्रना, अघाद, जलती जरूर पार उतार से हम कोई शंकाने स्थाने जीए। तो सद्गुरुनी भक्ती तेने भवजड पार उतारे जी अपक्षपाते पताना दोजे मुख्षु जोसे तेने सद्गुरुनी भक्ती जरुरा संसारुपी समुद्रती पार उतार से तो सद्गुरुनी भक्ती तेने भवजड पार उतारे जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकडी काडे जी आप प्रमाने आपाट कुरो थेओ येनी पहली गाथा जे स्तुती रुपे छे फरीती बोली ने आपाट कुरो करियेच शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल याकडी काडे जी एवा सद गुरु चर्णे नमता भव भाव अठते टाडे जी शुक्ष्म तत्व प्रतीती पाम्या अचल आकणी काडे जी आ भेंकर कल्युग मापन शुक्ष्म आत्म तत्वनी प्रतीती ने अचल पने पाम्या आज खशायक सम्धीत जे कदी चलाय मान नहीं था जनु सम्यक दर्षण कदी जाय नहीं एवा परमकृपालु देव आ कली काले पने वी सुक्ष्म आत्मत तत्व प्रतीती ने पाम्या एवा सद गुरु चर्णे नमता भव भावट ते टाले जी एवा साचा अत्मग्नानी शायक सम्यक दर्षणी परमकृपालु सद्गुरु भवना चर्ण कमलमा भक्ती भावे नमन करता एले के तेमनी आजनानी उपासता भव भावट एले संसार नी सरुपाधी नी जन्जालनो क्रमे करी ते जीव जरूर नाश करे छे इस साचा अंत करने परमकृपाल देवा साचा जेवा साचा अपुर्णी आगना उपास से तेनी भव भावट एले संसार नी सरुपाधी जरूर नाश पाम्स आप्रमाने, आपार पुरोत्यों विश्वेस अपने आप्तिकारेस गवरू देवपीधे परमकुपारण